Welcome to my S.Y Education for mission channel में आपका स्वागत है दोस्तों। आज के अपडेट में उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षक भर्ती से related UP super TET notification 2024 के विज्ञापन को लेकर के काफ़ी बड़ी खबर आ चुके हैं। उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के विज्ञापन तिथि और पदों की संख्या बताने से पहले आपको कुछ आंकड़े बता देते हैं कि जैसे कि यूपी के बहुत से ज़िले हैं जहां पर प्राथमिक शिक्षक जो प्राथमिक विद्यालय है सिर्फ एक शिक्षक जो है भरे चले हैं और जहां पर जो है प्राथमिक विद्यालय एक शिक्षक भरोसे जो है विद्यालय चल रहे हैं वहां पर बच्चों की जो है संख्या काफ़ी अधिक है। ऐसे में वहां पर शिक्षकों की नियुक्ति होना काफ़ी ज़रूरी है, लेकिन प्राथमिक शिक्षक भर्ती न आने से काफ़ी परेशानियों का सामना करना जो है विद्यालयों को करना पड़ रहा है और शिक्षकों को करना पड़ रहा है, बच्चों को जो है बिल्कुल करना पड़ रहा है। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती सामने यह अपडेट लेकर आपके लिए अहम भूमिका निभाएगा। पूरी तरह से आपको अपडेट हम प्रोवाइड करने वाले हैं। यूपी में अधिकतर प्राथमिक विद्यालय एक शिक्षक भरोसे जो विद्यालय चल रहे हैं उसके बारे में बता देते हैं कि जैसे कि लखनऊ की बात कर लिया जाए तो नगर व ग्रामीण क्षेत्रों के 89 ऐसे प्राथमिक विद्यालय है जहां पर सिर्फ एक शिक्षक तैनात है और इन शिक्षकों पर पढ़ाने के साथ ही नए बच्चों के दाखिले, आधार सत्यापन, डीबीटी समेत जो है स्कूल के जो भी दूसरे कामकाज हैं वह भी यह कर रहे हैं, यानी बच्चों के पढ़ाई के साथ अन्य कार्य भी कर रहे हैं और लोकसभा का जो है चुनाव ऊपर से है, तो ऐसी स्थिति में जो एकल शिक्षक विद्यालय हैं वहाँ पर काफ़ी परेशानियाँ हैं और शिक्षकों के कमी की वजह से बेसिक विद्यालय जूझ रहे हैं और वहीं पर अधिकारी जो है यह कहते हैं कि शिक्षा मित्र बच्चों को पढ़ा रहे हैं, बल्कि कुछ ऐसे विद्यालय हैं जहां पर शिक्षा मित्र भी नियुक्त नहीं है, तो जिस वजह से सिर्फ एक शिक्षक हैं उसके भरोसे विद्यालय चल रहे हैं। हालांकि सरकार भी शिक्षा मित्रों को शिक्षक के बराबर मानती है। जब भी शिक्षक भर्ती के लिए पदों का उत्तर आता है तो अनुपात केवल जो है शिक्षा मित्र को सम्मिलित किया जाता है। अब देखें, बात करें एक शिक्षक के भरोसे दो दो स्कूल। उत्तर प्रदेश के कुछ प्राथमिक विद्यालय ऐसे हैं जहां पर कि लखनऊ के एक हज़ार छः सौ अट्ठारह प्राथमिक विद्यालय हैं जिसमें करीब जो है पाँच हज़ार शिक्षक वर्तमान में तैनात हैं। नगर क्षेत्र के 57 विद्यालय में फिलहाल शिक्षा की नहीं है।
और वही दूसरे स्कूलों में एक एक शिक्षक हैं। तो कई शिक्षक ऐसे भी हैं जिनके पास दो दो विद्यालयों का कार्यभार है और वह शिक्षक एक ही समय पर दो स्कूलों के बच्चों को पढ़ाने के साथ साथ पुस्तक बांटना, भोजन परोसने से लेकर के जितने भी काम काज कार्य हैं निपटा रहे हैं। यानी शिक्षकों की कमी की वजह से यह दिक्कत आ रही है। सिर्फ जितने भी काम कार्य सभी निपटा रहे हैं, यानी शिक्षकों की कमी की वजह से यह दिक्कतें आ रही हैं। सिर्फ लखनऊ ही नहीं, उत्तर प्रदेश में 75 ज़िले में यह जो है परेशानी है। इसलिए जो है अभ्यर्थी पाँच वर्ष से नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो है मांग कर रहे हैं। वैसे में जानकारी निकल करके आ रही है कि उत्तर प्रदेश में जो है लाखों पर रिक्त हैं और 97 यहाँ पे हज़ार पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी हो सकता है। यह जानकारी बताई गई है। यूपी में शिक्षकों की लगातार हो रही है कमी, उसके बारे में बता देते हैं। आप सभी की जानकारी के लिए बता देते हैं कि 31 मार्च को प्राथमिक और जूनियर विद्यालयों में सिर्फ फिर से शिक्षक सेवानिवृत्त हो जाएंगे और 10 से बारह हज़ार शिक्षक सेवानिवृत्त होंगे। तो ऐसी स्थिति में प्राथमिक विद्यालयों में लगातार शिक्षकों का पद खाली होता जा रहा है। शिक्षकों की भर्ती न होने से शिक्षकों के लगातार जो है विद्यालयों में कमी हो रही है और जिस वजह से जो है परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। आप सभी की जानकारी के लिए बता देते हैं कि सरकार लोकसभा चुनाव समाप्त होने के बाद नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर के अधिकारी ऐलान जल्द कर सकती है, क्योंकि प्राथमिक विद्यालयों में ऐसे विद्यालय होते हैं जहां पर बच्चे ऊपर लेवल तक की पढ़ाई करते हैं, तो ऐसे में प्राथमिक लेवल का स्तर गुणवत्तापूर्ण हो और अच्छे लेवल की पढ़ाई हो, इसलिए शिक्षकों की नियुक्ति बेहद ज़रूरी है। तो दोस्तों, इस तरह की अपडेट आप प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल पर लगातार बने रहिए। Thanks for watching, God bless you.